हम यहाँ आए हैं दिल्ली से, यहाँ पर आए हैं सनासन में। हम इनका नाम जानना चाहते हैं। सर आपका नाम क्या है?
जी, मेरा नाम बशीर अहमद शेख है।
आ, बशीर अहमद शेख, Janta Vanta में आपका स्वागत है।
Thank you.
आ, हम आपसे ये पूछना चाहते हैं, हम यहाँ पर आए तो यहाँ पर बहुत मतलब रश कम है, ज़्यादा रश नहीं है यहाँ पर, ऐसा क्यों?
देखिए सर, आज आप जो हैं जम्मू कश्मीर की जम्मू डिवीज़न में एक डेस्टिनेशन है सनासर। सनासर जो है एक वैली है जम्मू डिवीज़न की, बड़ी खूबसूरत हिल स्टेशन है। तो ये बहुत पुराना हिल स्टेशन है। या यहाँ पे जो है समर्स में, विंटर्स में टूरिस्ट जो है ऑल ओवर इंडिया से आता है, लेकिन थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी की होने की वजह से यहाँ पर थोड़ा सा एकोमोडेशन नहीं है, एकोमोडेशन का दिक्कत है, रेस्टोरेंट्स का दिक्कत है, होटल्स का दिक्कत है। उसकी वजह से यहाँ पर थोड़ा टूरिज़्म का टूरिज़्म का जो है फैसिलिटीज़ जो है टूरिज़्म को नहीं मिल पाती हैं। सनासर जो है, सनासर एक ऐसा हिल स्टेशन है जम्मू डिवीज़न के अंदर जिसके अंदर आपको माउंटेन्स भी मिलेंगे, हिली एरियाज़ भी मिलेंगे, एडवेंचर ट्रैक्स भी मिलेंगे, लेक्स भी मिलेंगी, वैलीज़ भी मिलेंगी। और दूसरी सबसे फेमस बात यहाँ की ये है कि यहाँ पर अगर आप थोड़ा इस तरफ इशारा करेंगे तो एक ये लेक आपको नज़र आएगी और इस लेक के अंदर आपको शिकाराज नज़र आएंगे, जो कि इंटरनेशनल हमारी जो डल लेक है वो बड़ी लेक है कश्मीर के अंदर, लेकिन मिनी मिनी लेक जो है यहाँ पर सनासर के अंदर है, जहाँ पर शिकाराज की जो है आपको शिकारा राइड्स करने का मौका मिलेगा। साथ में ही हमारा यहाँ पर एशिया का सेकंड लार्जेस्ट टुलिप गार्डन यहाँ पे बना हुआ है।
हाँ, मैंने बहुत सुना टुलिप गार्डन के बारे में, बताइए इसके बारे में।
ये टुलिप गार्डन जो है एशिया का दूसरे नंबर का टुलिप गार्डन है। पहला नंबर का जो टुलिप गार्डन है वो कश्मीर में है। तो ये एशिया का दूसरे नंबर का टुलिप गार्डन सनासर में बना है, जिसमें पिछले दो सालों से दो ढाई लाख फूल्स, ढाई लाख टुलिप्स उगाए जा रहे हैं, जो कि 25 वैरायटीज़ हैं। और हमें इस बार हमारे जम्मू कश्मीर के कैलेंडर पे फ्रंट पेज मिला है। उसके तरफ एक बहुत खूबसूरत मिडोज़ आपको नज़र आ रहे हैं। ये गोल्फ कोर्स है। ये यहाँ पर इंटरनेशनल गोल्फर्स को यहाँ पर अट्रैक्ट करने के लिए, इंटरनेशनल गेम्स के लिए यहाँ पर गोल्फ कोर्स बनाया जा रहा है। और साथ ही हमारे इस तरफ जो है एक ट्रैक है, शंखपाल ट्रैक। वो शंखपाल ट्रैक जो है 2000 साल पुराना ट्रैक है। वहाँ पर यहाँ वो जो शंखपाल ट्रैक है, वहाँ पर यहाँ के लोकल्स साल में कौन से महीने में यहाँ पर जून जून के महीने में यहाँ पर एक बहुत बड़ा मेला लगता है, जिस मेले में हज़ारों लोग हज़ारों लोग ऑल ओवर जे एंड के से आते हैं और वहाँ पर वहाँ पर जो है वो शंखपाल का जो है फेस्टिवल मनाया जाता है। और साथ में इसके साथ साथ में आगे हमारे सुरनी कुंड पड़ता है, लद्दाधार पड़ता है। तो इन फ्यूचर में एडवेंचर टूरिज़्म के लिए सनासर जो है बहुत ही बेस्ट जगह है। हमारी अपील है ऑल ओवर इंडिया के लोगों से कि आप एक बार सनासर आइए, सनासर की विज़िट कीजिए और यहाँ की खूबसूरती के नज़ारे लीजिए। Thank you so much.
शुक्रिया आपका बहुत बहुत।
Janta Vanta अपने कीमती टाइम देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Janta Vanta में आप आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी मैं अपनी तरफ से, यहाँ सनासर के लोगों की तरफ से, सनासर के जो जितने भी यहाँ पर स्टेक होल्डर्स, चाहे शिकारा वाले हैं, हॉर्स राइडर्स हैं, अदर एक्टिविटीज़ वाले हैं, एडवेंचर एक्टिविटीज़ वाले हैं, सबकी तरफ से जंतर मंतर का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने यहाँ पर आकर थोड़ा सा इसको एक्सप्लोर करने का जो बेड़ा उठाया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ऑल ओवर इंडिया आप इसको एक्सप्लोर करेंगे ताकि आने वाले वक्त में सनासर के अंदर टूरिज़्म जो है ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर टूरिज़्म।